राम राम दोस्तों, और आज की वीडियो में हम बात करेंगे नींबू के पौधे में फूल आ रहे हैं, ज़बरदस्त फूल आ रहे हैं, साथ ही साथ वो फूल भी झड़ रहे हैं या फिर फूल को झड़ने से आप किस प्रकार रोकें, और उसके अलावा जो फल झड़ने की समस्या है उन्हीं बिंदुओं पर आज हम फोकस करेंगे। तो आप वीडियो पर अंत तक बने रहें। तो हम बात करते हैं नींबू के प्लांट में जो फूल आते हैं वे ज़्यादातर किसान भाइयों की ये समस्या होती है कि उनके फूल ड्रॉप हो जाते हैं। प्रमुख समस्या ये होती है कि उनके पौधों में परागण की पूर्ण प्रक्रिया नहीं हो पाती है। जैसे कि फूल आ रहा है उस समय मधुमक्खियाँ, तितलियाँ या रसचूसक जो कीट होते हैं वे अपने पौधे की ओर आकर्षित नहीं होते हैं, तो पौधे में पूर्ण परागण की प्रक्रिया नहीं होती है। इस वजह से ज़्यादातर फूल ड्रॉप होने की समस्या है। ये देखिए मधुमक्खी हमारे पौधे पर किस प्रकार और जो फूल खिला हुआ है उससे रस निकाल रही है। तो ये होती है परागण की प्रक्रिया। अब हम बात करते हैं जो ये फूल ड्रॉप होते हैं, एक तो पौधा परिपक्व नहीं होता पूर्णतः, दूसरा यदि परिपक्व होता है तो उसमें अनियमित सिंचाई कर देते हैं अधिकांशतः किसान भाई। फूल आ, आ रहा है उसमें फिर वाटर डाल दिया यानी सिंचाई कर दी, तो उससे जो पौधा सिर्फ अपनी ग्रोथ पर ध्यान देगा और स्ट्रेस में आकर अपने जो फूल है वह ड्रॉप कर देगा, यानी फूल झड़ा देगा। उसके साथ साथ दूसरा बिंदु आता है जैसे कि फल झड़ने की समस्या होती है, तो इसके लिए आपको जो पहले से तैयारियां करनी होंगी, पहले से जो तैयारियां करनी होंगी वह यह है कि अपने पौधे में आप नियमित देखभाल करें, गुडाई निराई खरपतवार का आप नियंत्रण रखें। साथ ही साथ जो होता है सरसों की खली और उसके अलावा जो सड़ी हुई गोबर की खाद या मस्टर्ड केक और वर्मी कंपोस्ट, इन सभी का मिश्रण आप अपने पौधे पर और पौधे में गुडाई के साथ डालें। साल में एक बार ये कार्य अवश्य करें, जिससे आपके नींबू के पौधे में फूल ड्रॉप होने की समस्या, फल ड्रॉप होने की समस्या, ये सारी समस्याएं आपकी दूर हो जाएंगी। आप हमारे इस प्लांट को देख सकते हैं, ये दो से ढाई वर्ष का पौधा है और इस समय इसमें ज़बरदस्त फ्लावरिंग, उसी के साथ साथ फ्रूटिंग भी इसमें आई हुई है। ये आप देख सकते हैं, ये हमारे यहाँ पर नींबू बनना स्टार्ट हो चुके हैं। ये देखिए गुच्छों में आ रहे हैं, ये सारे हमारे जो नींबू गुच्छों में आ रहे हैं और कुछ फूल हमारे इस समय आ रहे हैं। दूसरी जो और नंबर नेक्स्ट का जो पॉइंट है उसमें जैसा सिंचाई का महत्वपूर्ण योगदान होता है नींबू के पौधे में। जब आपका पौधा इस प्रकार फल बनाने लग जाए तो उसके बाद आप एक बार फिर से इसमें सिंचाई आरंभ कर दें। और जैसा कि जो फूल स्टार्टिंग जो फूल आते हैं नींबू के पौधे में शुरुआत में, तो उस समय आप शहद का स्प्रे अवश्य करें अपने नींबू के पौधे में। इसकी डिटेल वीडियो हम पहले ही हमारे चैनल पर शेयर कर चुके हैं, तो आपने नहीं देखी है तो आप वहां से ये वीडियो देख सकते हैं। और यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब कर लें, जिससे इसी प्रकार की नई नई वीडियो आपको मिलती रहें HSP KISAN के यूट्यूब चैनल से।
तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा किसानों भाइयों तक शेयर करें जिससे उन तक भी ये जानकारी पहुँचे, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें जिससे हमारा मनोबल बढ़े और इसी प्रकार की नई नई वीडियो हम आपको लाते रहें HSP KISAN के यूट्यूब चैनल से।